जैस्री कृष्टा, कैसे आप लोग? हम आप सभी लोगों के लिए इश्वर से हर घड़ी प्राथना करते हैं कि इश्वर आप सभी को बहुत श्वस्त रखें, बहुत मस्त रखें आप जो भी चाहते हैं, जो भी पॉजिटिव है आपके लिए वो सब कुछ आपको मिले, जैसे कि आपको आपका प्यार मिले, आपको आपका परिवार मिले, आपको आपके करियर में धेर सारी सक्सिस मिले आप अपनी जिन्दगी में एक ग्रोध हासिल करें, नाम कमाएं Dear, हम आप सभी लोगों के लिए इश्वर से ऐसे ही प्रात्ना करते हैं आज का जो टॉपिक है बड़ा ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है और ये सब के लिए है, सब के लिए, सब को बहुत अच्छा लगेगा और टॉपिक है कि आपकी जिंदगी में कौन आने वाला है आपका X या फिर कोई Next कौन आने वाला है देखिए, कुछ लोग बिल्कुल सिंगल है जो जानना चाहते हैं कि उनकी जिंदगी में कौन आ रहा है कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी को मैनिफेस्ट कर रहे हैं हो सकता है कि वो उनका crush हो या फिर हो सकता है कि वो उनका X हो जैसे कि masculine हो सकता है आपका soulmate हो सकता है जो किसी भी वज़ा से आपसे दूर हो गया है तो कौन आ रहा आपकी जिंदगी में कोई New Person आ रहा है आपका X आ रहा है या फिर आपका crush आ रहा है कौन है ठीक है तो आपको क्या करना है अगर आपको सही जानकरी चाहिए आपको एक option choose करना होगा फिर अपनी reading देखनी है dear किसी वज़ा से आपको वो reading देखते वक्त ऐसा लगता है कि इसमें बताई गई बाते आपसे match नहीं हो रही है तो आप दूसरा पाइल सुन लीजिए दूसरी reading देखिए क्योंकि हो सकता है कि उसमें आपके लिए कोई message हो क्योंकि ये general reading है और ये बात आपको हमेशा याद रखनी है ठीक है? जैसरी कृष्णा option number one कैसे हैं आप? हम आसा करते हैं कि आप श्वस्त होंगे आप अपना खयाल रख रहे होंगे अपने अपनों का खयाल रख रहे होंगे तो dear आप जानना चाहते हैं कि आपकी life में कौन आने वाला है बहुत जल्द तो सबसे पहले हम इसके nature की बात करते हैं आप अपने अप समझ चाहेंगे कि कोई new person है या फिर आपका ex है बाकी चीजे तो हमें clear हो चुकी है कि कौन आने वाला है लेकिन कुछ लोगों के लिए new person है और कुछ लोगों के लिए उनका ex है तो इसके nature की बात करते हैं ठीक है? इसको trust issue बहुत जादा होता है शक्की type का इनसान है मतलब कि ये सोचता है कि जिससे मैं प्यार करूँ वो सिर्फ मुझ से बात करें ना किसी और से बात करके हसे ना किसी और की तरफ देखे ना किसी और के बारे में सोचे मतलब कि अगर आपके दोस्त भी होंगे ना close friends उन्हें भी बरदास्त करने वाला इंसान नहीं है ये उन्हें भी बरदास्त नहीं कर सकते और हाँ ego भी इन में बहुत जादा है समझ रहें ego भी इन में बहुत जादा है गुसा हो जाते हैं तो sorry नहीं बोल सकते है sorry नहीं बोलेंगे ये कोशिश करेंगे हर तरह से सामदाम दंड बेद अपना लेंगे कि आप ही आगर इन्हें मनाएं मतलब कि चिट भी है इनकी और पट भी इनकी समझ रहें है गलती भी ये करे और मनाएं भी आप इन्हें ये आपसे sorry भी नहीं बोलेंगे ऐसी energy है इनकी ऐसा nature है इनका समझ रहें और कुछ लोगों के लिए हम बोल दें बहुत strong connection है जैसे कि रूँ का रिष्टा long distance issue हो सकता है हाँ intercast issue भी हो सकता है religion issue भी हो सकता है connection बहुत strong है जैसे कि divine connection है ये समझ रहे हैं spiritual type का connection है ये person independent है और दिखने में भी काफी खुबसूरत है smart है good looking है इसका dressing sense बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है और सबसे बड़ी बात करें न तो ये fire sign है बहुत strongly ये fire sign है Aries, Leo, Sagittarius बहुत strongly बोल सकते हैं समझ रहे हैं बात-बात पर इसे गुसा भी आ जाता है आपसे जगड़ा भी कर लेता है बात-बात पर जगड़ा करता है और कभी-कभी बहुत जदा negative हो जाता है ज़्यादा तर करके negative ही रहता है ये क्योंकि reason है इसके आसपास जो लोग है वो negative है इस वज़े से इसके आसपास negative energy बहुत ज़ादा होती है ये हमेशा इस कोसिस में रहता है कि जो भी इसके touch में रहे वो सिर्फ इसके ही साथ रहे मतलब कि उसे बांद कर रखना चाहता है और ये physically बहुत ज़ादा attract हो जाता है लोगों से इसे बाहरी खुपशूरती बहुत ज़ादा पसंदे लोगों की जैसे कि ये लोगों के dressing sense पर फिदा हो जाता है इसे जो बाहरी खुपशूरती है नवो बहुत attract करती है बहुत ज़ादा बस लड़ाकों एक नमबर का है लेकिन सौरी बोलना नहीं जानता समझ रहे हैं और जो इसके दिल दिमाग में चल रहा होगा वो आपसे ये नहीं बोलेगा किसी और मुद्दे पर लड़ाई कर लेगा लेकिन जो मेन बात होगी न वो नहीं बताएगा गुमा फिराकर बात करता रहेगा लड़ता रहेगा जगड़ता रहेगा लेकिन मेन बात नहीं बताएगा और फीलिंग्स हाइट तो बहुत ज़्यदा करता है मतलब कि अपनी फीलिंग्स नहीं बताना चाहता है अपनी feelings बहुत ज़्यादा छुपाता है इसे ऐसा लगता है कि मेरी feelings सामने वाले को पता नहीं चलने चाहिए अगर यह हमेशा सोचते हैं कि लोग इनकी care करें लोग इन्हें प्यार दें लोग इन्हें बहुत ज़्यादा attention दें लेकिन खुद इन्हें देना नहीं आता है यह सिर्फ प्यार पाना जानते हैं प्यार देना नहीं जानते हैं जो nature है वो ऐसा ही है ठीक है अपने career को लेकर बहुत serious हैंगे कि इन्हें life में कुछ करना है इनका एक goal है कि मुझे जब तक success नहीं मिलेगी मैं सांती से नहीं बैठूँगा अगर यह कोई social worker है समझ रहें अगर यह कोई social worker है तो इनके हजारों लाखों fans होंगे followers होंगे मान सकते हैं कि ऐसा होगा क्योंकि इनका जो व्यक्तित्व है इनकी जो personality है बहुत attractive है लोग इनका व्यक्तित्व देखकर ही attract हो जाते है तो dear यह है इस person का nature अब आप हमें बताएंगे कि क्या आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते है क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपका friend है या फिर आपका कोई crush है या फिर आपका ex है ठीक है यह हो गई इस reading की पहली condition अब हम जो 80% लोगों के लिए हमें वाई बारी है वो यह है कि यह है आपका masculine अगर अभी आप इसके साथ separate है तो dear आपका masculine है जो आपकी जिन्दगी में आना चाहता है जो बहुत जल्द आपकी life में आने वाला है आपके साथ new beginning करना चाहता है आपको तो पता है feelings height करना masculine का काम है बात बात पे जगड़ा करना root जाना और sorry नहीं बोलना अपना attitude लेकर रहना masculine का काम है सबसे ज़्यादा trust issue अगर किसी को होता है तो वो masculine को होता है अपने career को लेकर अगर कोई serious है तो वो masculine है और ज़्यादा तर करके twin soul वालों के साथ intercast issue बहुत ज़्यादा strong होता है कहते हैं न कि ये एक ऐसा रिष्टा है जिसे लोग आसानी से नहीं मिलने देंगे आपके दर्मियान कुछ न कुछ ऐसा जरूर होगा कुछ न कुछ जैसे कि age difference हो सकता है long distance हो सकता है intercast हो सकता है religion हो सकता है क्यूं? क्यूंकि masculine और feminine इतनी आसानी से नहीं मिल सकते इतनी आसानी से क्यूंकि ये एक spiritual journey में होते हैं और इतनी आसानी से अगर ये मिल जाएं तो फिर हर इंसान मौक्ष की प्राप्ती ही न कर ले इस वज़े से इनके दर्मियान इतने इशू क्रियेट होते हैं अब जब इतने सारे इशू होगे तो family कहां से आप लोगों को accept करेगी family कहां से आप लोगों को एक होने देगी नहीं ना दुनिया भर के अडंगे लग जाते हैं इनके रिष्टों में अब देखें हमें ये भी पता है कि आप इसे manifest कर रहे हैं अगर ये आपका masculine नहीं है आपका crush है आपका soulmate है जो भी है तो आप इसे manifest कर रहे हैं बहुत समय से बहुत समय से आप इसे manifest कर रहे हैं और अगर आप married हैं आप अपने husband या wife से separate हैं तो आप अपने husband या wife को manifest कर रहे हैं आप चाहते हैं उनके साथ new beginning करना और अब ये भी आपके साथ new beginning करना चाहते हैं जो भी लडाई जगडे हुए हैं उन्हें भूल कर आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं यहाँ पर पता है बहुत strongly cards आए होगे हैं टेल सोल जर्णी वालों की बहुत ज़्यादा अब देखें आप इसे manifest कर रहे हैं आप अपना inner work कर रहे हैं आप जो भी हैं आप feminine हैं या नहीं हैं आप male हैं या फिर female हैं आप अपने crush को पाना चाहते हैं अपने ex को पाना चाहते हैं फिर कोई new person भी आप अपनी life में चाहते हैं तो कही ने कही अपनी spiritual journey की माध्यम से अपने meditation की माध्यम से आप इसे attract कर रहे हैं समझ रहे हैं और उसका असर यूँ हुआ आपके masculine पर आपके expert की इसे आपके प्यार की आपके एहमियत की कद्र होने लगी है इसे समझ में आ गया है बहुत कुछ समझ में आ गया है पहले ये feelings hide करता था कुछ भी बताना नहीं चाहता था लेकिन अब ये सब कुछ आपसे कहना चाहता है ये पूरी तरीके से खुद को बदल देना चाहता है इनसान को जब तक अपनी गलती का एहसास नहीं होता वो अपने अंदर सुधार करने की कोशिश नहीं करता क्योंकि उसे लगता ही नहीं कि वो गलत है जब तक उसे ये एहसास नहों कि वो गलत है तब तक वो अपने अंदर कोई भी परिवर्तन नहीं लाना चाता अब इसे महसूस हो चुका है कि मैं गलत हूँ इसे ये महसूस हो चुका है कि इसकी फैमली गलत है इस वज़े से अब ये आपके साथ अपनी जिन्दगी की एक नई शुरुवात करना चाहता है बहुत जल्द आपको commitment दिना चाहता है आपसे शादी करना चाहता है इसे ये पता है कि सारे रिष्टे स्वार्थ के हो सकते हैं लेकिन मेरी feminine का जो relationship है वो स्वार्थ का नहीं है वो निश्वार्थ है एक वही प्यार है जो मुझे किसी स्वार्थ से नहीं देती निश्वार्थ भाव से देती है अब देखे आप male है या फिर female है हम पहले भी बोल चुके हैं कि masculine feminine कोई इस तरी पूर्ष नहीं होते हैं सिर्फ एक energy होती है हो सकता है कि masculine energy किसी female के अंदर हो और हो सकता है कि feminine energy किसी male के अंदर हो बिल्कुल ऐसा ही लेकिन हम क्या बोलेंगे feminine को कि आपकी तरह उसे कोई प्यार नहीं देता और वो समझ चुका है कि एक यही वो इनसान है जो पूरी जिन्दगी मुझे खुश रख सकता है एक यही वो इनसान है जो मुझे समझ सकता है मेरी हर बात को बिना कहे समझ सकता है बाकि कोई और नहीं है जो मुझे समझ सके इसकी जो energy है अब तो आप समझ गए होंगे न कि आपका X है जो आपकी जिन्दगी में आने वाला है और जो लोग यहाँ पर सिंगल है न उनके लिए हमने नेचर बता दिया है कि जो इंसान आपकी जिन्दगी में आने वाला है उसका नेचर कैसा होगा सब कुछ बता चुके हैं आप अपने आप समझ लेंगे कि कौन है लेकिन यहाँ पर मस्कुलाइन की तरफ से एक सॉंग डेडिकेट हुआ है वो हम आपको सुनाते हैं ठीक है पक्का ये सॉंग सुनकर आप थोड़ा सा इमोशनल हो सकते हैं तो आखे बंद कर लीजिए क्योंकि वाकई इसकी फीलिंग्स हैं ऐसी और ये तो आप भी चानते हैं कि उसके पास जितने भी लोग हैं वो उसके दोस्त हों उसके फैमली वाले हों वो सिर्फ उसे यूज करते हैं उसे बेवकूफ समझते हैं और सिर्फ आप हैं जो उससे बिना किसी स्वार्थ से जुड़े हुए हैं उसकी हर बत्तमीजी बरदास्त करते हैं क्योंकि कहीं न कहीं आप उसके साथ वो रिष्टा महसूस करते हैं जो आपने आज तक किसी और के लिए नहीं किया है और इसी वज़े से आप चाहा कर भी इसे छोड़ने पाते इस रिष्टे से मुगान करने पाते ये कुछ भी कर ले आप उसे बरदास्त करते हैं पर इसे दूर जाने पाते हैं बन के हम दर्द मेरा हम साया तू मेरी जिन्दगी में आया था प्यार अपनों से भी ज़्यादा दिया तू ने मुझे लोग कहते हैं तू पर आया था लोग कहते हैं तू पर आया था ए मेरे दोस्त लोट के आजा बिन तेरे जिन्दगी अधूरी है आके तो देख मेरी हालत को बिन तेरे हर खुशी अधूरी है ए मेरे दोस्त लोट के आजा आप इसके लिए दोस्त भी हैं इसका प्यार भी हैं इसका परिवार भी हैं आप सब कुछ है इसके लिए आप इसे दोस्त का भी प्यार देते हैं दोस्त की तरह समझते हैं परिवार की तरह प्यार देते हैं और प्यार की तरह इसका खयाल रखते हैं इस वज़े से ये कह रहा है कि एह मेरे दोस्त लोट के आजा बिन तेरे जिन्दगी अधूरी है बहुत अकेला पर महसूस कर रहा है और सच में अभी ये वाकई बदल चुका है और आपकी जिन्दगी में आना चाता है बस अगर आप ट्विन्स होल जर्णी में हैं और आप ये रीडिंग देख रहे हैं तो ध्यान रखना आपको डिवाइन से कनेक्शन नहीं तोड़ना है समझ रहे हैं अगर आज आप दोनों का यूनियन होने जा रहा है क्योंकि ये पॉजिटिव हो चुका है तो सिर्फ और सिर्फ इश्वर की वज़े से आपके मेडिटेशन की वज़े से आपके मैनिफेस्टेशन की वज़े से समझ रहे हैं अगर आपने मस्कुलाइन के लिए फिर से डिवाइन से कनेक्शन तोड़ दिया दूरी बना ली तो फिर से बदल जाएगा इसमें इसका कुछ दोस नहीं होगा नेगेटिव एनरजियां इस पे फिर से भारी पड़ जाएगी अभी आपकी पॉजिटिव एनरजी है जिस वज़े से यह इतना पॉजिटिव हुआ है तो डियर यही वो परसन है जो आपके जिन्दगी में आने वाला है आप हमें कॉमेंट करके बताईए कि आप इससे जानते हैं जिनके लिए न्यू परसन है क्योंकि हमने नेचर बता दिया है ठीक है जैस्टि कृष्णा अपना खयाल रखे अपने अपनों का खयाल रखे कौन क्या कहता है इस बारे में कभी भी नहीं सूचना है कभी भी नहीं सूचना है क्योंकि लोकों का काम कहना ही होता है और वो पूरी सिंदगी कहते हैं आपको पूरी सिंदगी उनकी परवा नहीं करनी है अपने खुशियों की परवा करनी है ठीक है और अगर आप इस चैनल पर पहली बार है आपका मन कहता है आपकी आत्मा कहती है तो आप इस चैनल को लाइक करके शेयर करके सबस्क्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं और अगर आप इस प्रिश्वल्टी में इंट्रेस्टेड हैं तो हमारा दूसरा चैनल भी है उसमें हमने बहुत सारे इस्प्रिश्वल वीडियो अप्लोड किया हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं आप चाहिए उसे भी सब्सक्राइब कीजिए और हमसे हमेशा के लिए कनेक्ट हो जाएए ठीक है जैश्री कृष्णा option no.2 कैसे हैं अप हम आसा गरते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ होंगे अपना ख्याल रख रहे होंगे अपने अपनों का ख्याल रख रहे होंगे तो dear आप जाना चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में कौन आने वाला है तो good news है और good news सुरने से पहले हमें रिश्वत चाहिए होती है कहा है हमारी रिश्वत चलिए जल्दी से दे दिजें क्योंकि आपकी रिश्वत ताकत है हमारी हिम्मत है हमारी आपकी रिश्वत से हमें धेर सारा motivation मिलता है समझ रहें तो जल्दी से रिश्वत दे दिए उसके बात जल्दी से हम बताते हैं कि कौन आने वाला है कौन आने वाला है कौन आने वाला है देखिए इधर हमें यह बताने के बिल्कुल भी जरुत नहीं है कि वो कैसा है क्या है क्या नहीं है बस आप यू समझ लो जो भी है परफेक्ट है आप मेल है या फिर फिमेल है जो भी ऐसे आप को चाहिए था बिल्कुल वैसा ही है बिल्कुल वैसा ही और पता है सबसे बड़ी बात क्या है इस सीधे आपके साधी होने वाली है बिल्कुल इधर इतने सारे काड़ race क्या हुए हैं क्या बताएं कुछ लोगों के लिए तो जैसे कि उनकी शादी ने हो रही है तो बहुत समय से वह इश्वर से प्रार्धना कर रहे थे कुछ लोग तो बहुत जारे फास्ट रखते हैं meditation करते हैं, बहुत कुछ करते हैं कि उन्हें एक अच्छा सा वर्व मिले, उनकी लाइफ में एक अच्छा सा लाइफ पार्टनर आए, जो उन्हें बहुत प्यार दे, उनको उनका सम्मान करे, उनकी केर करे, उनकी हर बात माने, सब कुछ, है ना, तो dear, ये जो भी है, यू समझ बस इस से आपकी शादी हो जाएगी, 100% इस से आपकी शादी हो जाएगी, कुछ लोगों के लिए ये new person है, लेकिन आया किधर से है, इश्वर ने भेजा है इसे, इसे आपकी जिन्दगी में इश्वर लेखरा रहे हैं, आपका इसके साथ long distance इसू भी है, थोड़ा बहुत age difference issue भी है, और ऐसा भी हो सकता है कि जादा नहीं, थोड़ा बहुत आपकी तरफ से या फिर इस person के तरफ से family issue भी है, लेकिन dear, ये independent person है, बहुत stable है, कोई कमी नहीं है, किसी भी तरह की, समझ रहे हैं, और इसके अंदर इतना प्यार है, इतना loving person है, ये वैसा immature type का नहीं है, बहुत समझदार है, इसे जिन्दगी का बहुत तजर्बा है, बहुत अनुभव है, इसे पता है कि जिन्दगी कैसे जीनी है, कैसे बात करनी है, तो हमें पता है कि जब ये इनसान आपकी जिन्दगी में आएगा, अगर कोई new है या फिर आपका ex है, तो अगर intercast, religion, long distance, इन सत चीजों की वज़े से भले आपकी family वाले थोड़े बहुत नाटक करें, या फिर इसके family वाले, वरना कोई मना ही नहीं करेगा, करी नहीं पाएगा, ये है ही ऐसा, बहुत attractive है, बहुत smart है, male समझ लो, या फिर female समझ लो, independent है ये, आप जो भी जिसके लिए भी reading देख रहे है न, independent है, मतलब की stable है, अपनी जिन्दगी अपने बल्बूते पर जी रहा है, और ये बहुत सारी लोगों की जिम्मेदारियां भी उठा रहा है, बस यो समझ लो कि शादी के बाद ये आपको बहुत खुश रखने वाला है, हमें तो यहाँ पर victory नजर आ रही है, और आप सायद जानते हैं कि यह कौन है, आप जानते हैं, देखिए, अगर विदर sign की बात करें तो कप energy, water sign बहुत है, cancer, scorpio, pisces, समझ रहे हैं, cancer, scorpio, pisces भी है, टॉरस पर को Capricorn भी है, और Aries, Leo, Sagittarius भी है, लेकिन water sign बहुत strong है, water sign बहुत strong है, मतब कि यह दिल से सोचने वाला इंसान है, बहुत खुब सूरत है, और यह हर तरह से आपसे attract हो जाएगा, अगर new person है न, जैसे कि आप अभी इसे नहीं जानते हैं, लेकिन आप meditation के थूरू manifest कर रहे थे, जैसे भी, और आपके रहे बिल्कुल unknown है, तो यूँ समझ लो, कि आप इसे देखते ही, आप इसे देखते ही हाँ कर देंगे, आपको ना करने का कोई बहाना ही नहीं मिलेगा, कि इस वज़े से ना करना है, इस वज़े से ना करना है, इसको जब भी आप देख होता है, या फिर जिससे हमारा past life connection होता है, तो जब वो हमारे सामने आता है, जैसे ही वो सामने आता है, तो अंदर बहुत कुछ घटित होता है, जो सिर्फ हमें महसूस होता है, हमारे आसपास वाले समझ नहीं पाते, क्यों? क्योंकि आपका जो subconsens है, वो सब कुछ जानता ह है, उसके अंदर past life की, बलकि कई जन्मों की यादे भरी पड़ी है, तो जब भी वो उसे देखता है तो तुरंट पहचान लेता है, कि हाँ यही है, और इसी के साथ पूरी जिन्दगी जीनी है, तो आप मना नहीं कर पाएंगे इसे, समझ रहे हैं? अगर आप single हैं, तो खुश रखेगा, किसी भी तरीके से आपको नहीं लगेगा कि यह दिक्कत है, वो दिक्कत है, ऐसा वैसा, आप जैसा चाहते थे, बिल्कुल वैसा ही है, अब तो सीधे साधी के गाने गाएंगे हैं, साधी वाले सौंग सुनाएंगे आपको, क्योंकि हमें तो साधी नजर आ रही है, यू समझ लो, कि जो भी परसन है, एक तो बहुत महनती है, काम चोड टाइप कर नहीं है, समझ रहे हैं, बहुत महनती है, और हर कीमत पर यह आप से शाधी करेगा, यह आपकी जिंदगी में टाइम पास करने नहीं आ रहा है, इश्वर अगर इसे आपकी के बारे में बात करें, मदली टाइप का निचर है, गुस्सा आता है, लेकिन जितना जल्दी गुस्सा आता है, उतनी जल्दी शांत भी हो जाता है, क्योंकि गुस्से से ज़्यादा इसके अंदर प्यार भरा हुआ है, और इसके अंदर इगो नहीं है, एटिट्यूड नही यह तो आसमान से जूड़े रहने वाला इंसान यह चीज़े आ गई थोड़ी बहुत चीजे उल गई तो आसमान पे उड़ने लगा यह अपनी हद कभी भी नहीं भूलता है इस速 की इनसान को हमेशा अपनी हद में रहना चाहिए और जमीन से जुड़े रहना चाहिए ठीक है ये हर किसी की रेस्पेक्ट करने वाला इंसान है सम्मान करने वाला इंसान है अगर कोई इसे दो-चार बाते बोल भी देगा या आप इसे बोल भी देंगे तो जदा माइंड नहीं करेगा जल्दी गुसा नहीं आता है लेकिन जब जल्दी आता है तो आप अगर इससे प्यार से बात करेंगे तो मान जाएगा और अगर आपके अंदर एटिट्यूड आया अगर आपके अंदर कुछ ऐसा इसने देखा तो फिर इसका गुसा शांत करना थोड़ा मुस्किल है मस्ती करना दोस्तों के साथ पार्टी बार्टी करना इसे पसंद है मतलब कि अपने दोस्तों के साथ भूमने जाना और इसके अंदर कोई भी गलत आदत नहीं है जो परसन आपकी जिंदगी में आने वाला है थोड़ा सा ऐसा है कि इसकी फैमली से नहीं बनती होगी मतलब कि थोड़ा बहुत मन मुटाव शायद चलता रहता होगी लेकिन हम आपकी बात करें तो आपके लिए हमें ऐसा लगता है कि आप थोड़ा कन्फूजन के स्थिती में शायद आपके पास बहुत सारे option है आप अच्छे से समझ रहे हैं कि यह person कौन है अच्छे से समझ रहे हैं यह आपका ex हो, crush हो या फिर new person हो, जो भी हो पर आपके पास options बहुत सारे हैं लेकिन हाँ, हमें इतना पता है अगर यह new person है और आपने इसे देख लिया तो आप मना नहीं कर पाएंगे और कुछ लोगों के लिए हमें ऐसा लग रहा है कि आप लोग इससे किसी शादी में ही मिलेंगे जिनके लिए ये परसन बिल्कुल न्यू है तो आप इससे किसी शादी में मिलेंगे जहां पर मतलब की बहुत सारी मस्ती हो रही होगी, काफी लोग होगे देखे जो लोग unmarried हैं और अपने future spouse का वेट कर रहे हैं तो उन्हें भी triple three angels दिखा रहे हैं उनकी तसली के लिए यह कहना चाहते हैं कि आपकी विश्पूरी हो गई है आप tension मतलीजिए, सही समय आने पर वो person आपकी जिन्दगी में जरूर आ जाएगा सही समय आने पर और कुछ लोग ऐसे हैं जिने triple four बहुत दिख रहा होगा आप हमें comment करके सब लोग बताईए कि किसे कौन कौन से numbers दिख रहे हैं लेकिन हमने पहले भी बताया है कि किसी भी टाइम पर कोई भी number दिखने का कोई मतलब नहीं होता है जब आप कुछ वैसा सोच रहे हों कोई बहुत महत्मूर बात सोच रहे हों और उस वक्त आपको कोई repeated number शो होता है तो उसका मतलब यह होता है कि एंजल्स आपसे कुछ कहना जाते हैं उसका एक मतलब होता है उसका एक meaning होता है तो जिन्हें triple four दिख रहा है उन्हें एंजल्स कहने वाले हैं कि अब तक आपकी life stable नहीं थी आपकी जिन्दगी में बहुत भाग दोड थी शायद लोग आपकी जिन्दगी में आते थे खेल के चले जाते थे आपकी emotions का मजाक उड़ा कर चले जाते थे शायद आप किसी को like करने लगते हो stable नहीं थी आपने सोचा होगा कि कब तक चलेगा ऐसा तो अब एक ऐसा इंसान आपकी जिन्दगी में आएगा जिसके आते ही आपकी life is stable हो जाएगी आपकी खोज पूर हो जाएगी जैसे कि अभी एक searching चल रही है ना सर्च कर रहे है आप ये वो ये भी नहीं वो भी नहीं ये भी नहीं तो उसके आते ही आपकी searching खत्म हो प्यार तो बहुत सारा होगा, तो इसकी तरप से एक प्यारा सा सौंग हम आपको सनाते हैं, ठीक है? तारे हैं बाराती, चांदनी है ये बारात सातों फेरे होगे अब हाथों में लेके हाथ जीवन साथी हम, दिया और बाती हम समझ रहे हैं? जीवन साथी हम, दिया और बाती हम ऐसा कनेक्शन होगा दिया और बाती जैसा बहुत प्यार होगा देखे, ज्यादा प्यार के बारे में समझा नहीं सकते हैं क्योंकि प्यार के विशे में ज्यादा बोला नहीं जा सकता है सिर्फ महसूस किया जा सकता है अब सबका अपना अलग-अलग तरीका होता है प्यार जताने का, प्यार समझाने का तो इनका बहुत special तरीका है समझ रहे हैं लेकिन बस आप इनके साथ पूरी जिन्दगी खुश रहेंगे और यह जो person आपके जिन्दगी में आने वाला है आप इसे जानते हैं नहीं जानते हैं new person है आपका X है जो भी है आप हमें comment करके जरूर बताएंगे बहुत बहुत शुष्भ कामना है जैसी क्रिशना अपने अपनों का खयाल रखे कौन क्या कहता है इस बारे में कभी भी नहीं सूचना है ठीक है कभी भी नहीं और अगर आप इस channel पर पहली बार है आपका मन कहता है आपकी आत्मा कहती है तो आप इस channel को like करके हमने अपनी इमेल आईडी, टेलीग्राम नमबर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाएए, कॉंटेक्ट करिए, हमारी मैनेजमेंट टीम आपको समझाएगी कि पर्सनल रेडिंग का क्या प्रोसीजर है, ठीक है, जै स्वी कृष्णा, आप सभी के हृदय में बैठी परमात्मा को हमारा साधर प्रणाम